वैशाली, राजापाकर प्रखंट के अंतरगत पंचायत राजबेराई के मुख्या उम्मीद्वार नागेंद्र साहनी ने मीडिया कर्मी को संबोधित करते हुए कहा कि अगर जनता जनारदन का आशिरवाद मुझे मिला तो मैं अपने पंचायत को मौडल पंचायत बनाऊंगा और मैं जनता जनारदन के आदेश से ही पंचायत में मुख्या पद के उम्मीद्वार बना हूँ मैं अपने पंचायत वासीयों को मान सम्मान शिक्षा स्वास्थे पर जोर होगा, और किसी भी तरह की योजना में कोई भी बिचॉलिया को मैं नहीं आने दूँगा. पिछले पांच वर्षों में जो विकास सिर्फ कागस पर हुआ है और बिचोलियों के द्वारा पंचायत को लूटा गया है वह मैं हर गेज नहीं होने दूंगा मैं गरीब का बेटा हूँ और गरीबी को बड़ी नजदीक से देखा हूँ इसलिए मैं अपने पंचायत वासेयों जनता जनार्दन को आश्वस्त करना चाहता हूँ कि एक बार मुझे सेवा का मौका दें मैं पंचायत को आदर्श पंचायत बना दूंगा सिक्षा समान और जो जतने जो हमारे सिक्षे लोग है उसकी मान समान हम करेंगे और आप अगट के आते हैं तो सभी जनता जनार्दन को मान समान दिजीएगा स्वास्त के बारे में आप कहां बहुत इस्तिति खराब है डॉक्टर आते भी नहीं है स्वास उपकेंद्र है क्या उसके लिए क्या वेवस्ता कि जीगा मिल के सरकार के अब 113 मुख्या मूख्या चुंदा चाहते हैं यह अभी मुख्या मीदवार है उनको नगा रहा है क्यों भीकास कर पाएंगे जी कर पाएंगे क्या नाम है आपका दाकेश पासवान पंचायत बेराज बेरे अदेश आपको मिलेगा जनता जनार्धन है और जनता को अशिरवाद से ही हम पंचायत जितेंगे और उनकी अशिरवाद रहेगा पिछले इतनी सब क्या कर रहे थे समाज के लिए जो आज चुन जनता अगर आपको चुनाब जीताती है अगर आप जीत के आते हैं तो क्या किजेगा जनता के लिए नया जनता के लिए करेंगे जो हम जनता जनार्धन है जनता जनार्धन है और जनता को जो सिवा है वह हम करेंगे बाकि जो बिर्दा फिल सिंग है जनना नोजना है और बह का...